हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने हर रोज की तरह फिर से आज आ गया हूं। आपके सामने कुछ Mutual Funds की चर्चा करेंगे, एक बास्केट बनाने की यहां पर कोशिश करेंगे जो इन्वेस्टर्स की समस्या है आज के डेट पे कि किस तरीके से Mutual fund को रखना चाहिए, कौन कौन सी कैटेगरी अपने Funds में शामिल करें, जब हम एसआईपी करें तो किस तरीके से करें, जब लमसम करने की चेष्टा करें तो कौन सा Mutual fund बेस्ट रहेगा हमारे लिए। तो आज मैं एक बास्केट बनाने की आज कोशिश करूंगा। इस बास्केट के अंदर से आप उठा के किसी एक Mutual fund को चुन के आप लमसम कर सकते हैं, या आप एसआईपी आपको करनी है तो किस तरीके से आपको एक बास्केट के अंदर कौन कौन सी कैटेगरी रखनी चाहिए। आप एक इसको टेम्पलेट के रूप में लेना, बस आप क्या करना, आप असेट मैनेजमेंट कंपनी चेंज कर सकते हो, पर थीम कुछ इसी तरीके से रखना। यकीन मानना मेरे दोस्त, आप भी एक अच्छा रिटर्न स्टॉक मार्केट के अंदर Mutual fund के अंदर से निकाल के ले जा पाओगे। क्योंकि कई बार इन्वेस्टर्स का एक मिथ होता है कि केवल हमको जब हम इंडिविजुअल स्टॉक्स में ही इन्वेस्ट करेंगे, जब इंडिविजुअल स्टॉक्स में इन्वेस्ट करेंगे तभी एक बड़ा पैसा बनेगा, पर ऐसा नहीं है मेरे मित्र। अगर आपकी कंसिस्टेंसी मेंटेन रही तो आप भी वॉरेन बफेट जैसा एक बड़ा पोर्टफोलियो इकट्ठा कर सकते हो। क्योंकि वॉरेन बफेट की अगर मैं बात करूं, जब से उसने इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया है मेरे मित्रों, केवल साढ़े उन्नीस परसेंट के सीएजीआर के हिसाब से उसने अपने पोर्टफोलियो को कंपाउंड किया है। सो सोच के देखो, अगर कोई आपको जो Mutual fund हाउस है केवल आपको अठारह साढ़े अठारह परसेंट के हिसाब से अगर बीस पच्चीस सालों में कंपाउंड कर दे तो वॉरेन बफेट तो नहीं, पर हाँ उनसे कम भी आपका पोर्टफोलियो नहीं रहेगा। ये चीज Mutual fund में सही मानी जाती है। मेरे मित्रों, Mutual fund से बहुत सारी चीजें आपको देखने को मिलता है। आपका कहीं ना कहीं डायरेक्ट स्टॉक के अंदर जब आप इन्वेस्ट करते हो तो आपकी रात दिन की नींद भी कहीं ना कहीं हराम रहती है कि क्या होगा किस फंड में। तो आप जब Mutual fund के माध्यम से आते हो, कहीं ना कहीं आपको एक फंड मैनेजर मिल जाता है जो आपके फंड को मैनेज करता है, उसके लिए केवल वो आपसे एक्सपेंस रेशियो थोड़ा सा चार्ज करता है। तो इसीलिए जब भी मैं वीडियो लेकर के आता हूं तो कोशिश ये करता हूं कि कहीं ना कहीं एक्सपेंस रेशियो आपका थोड़ा सा हो और ताकि रिटर्न भी अच्छा हो, एक सधी सी एक साधा हुआ एनएवी हो, पास्ट में 10-15 सालों से Mutual fund लगातार काम कर रहा हो। तो इन सब चीजों को ध्यान देते हुए आज मैंने एक बकेट तैयार करी है। चलिए इस बकेट को अनफोल्ड करते हैं। बिल्कुल चलिए शुरुआत करते हैं। बस चैनल आप सब्सक्राइब कर देना, वीडियो शेयर कर देना मेरे मित्रों। आप सभी लोग बहुत बढ़िया रहेंगे, मैं बताऊं मैं भी बहुत बढ़िया हूं। आज मैंने जो पहला Mutual fund चुना है उसका नाम है motilal Oswal mid cap mutual fund. क्या बोला मैंने, फिर से बोलो आप सब लोग, आवाज नहीं आ रही भाई तुम लोगों की, आवाज नहीं आ रही आप लोगों की, जोर से बोलो। Motilal Oswal mid cap mutual fund, इसके एनएवी की बात करेंगे तो केवल इकसठ रुपए का इसका एनएवी चल रहा है। रिटर्न की बात करेंगे तो 21.75% के सीएजीआर के हिसाब से इस Mutual fund ने अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न डिलीवर करके दिया है। ड्यूरेशन की बात करेंगे पिछले 9 साल ये अपने इन्वेस्टर्स को दे चुका है। एक्सपेंस रेशियो की बात करेंगे तो केवल आपसे 0.76% का एक्सपेंस रेशियो ये आपसे चार्ज कर रहा है मेरे दोस्तों। दूसरे नंबर पे जो मैंने Mutual fund रखा है उसका नाम है एक इंडेक्स फंड रखा है। मेरे मित्रों, अगर मैं आपको एक चीज आज बताता हूं, इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करना बहुत जरूरी होता है, बहुत जरूरी होता है। इंडेक्स फंड में बल्कि तो मैं ये मान के चलता हूं कि किसी भी तरीके से आप छोटा मोटा अगर जॉब भी करते हैं, तीन चार हजार की रुपए की ही सैलरी, आप रेस्टोरेंट में काम करते हैं, चाहे आप कोई भी हो, आप चाहे बड़ी पोस्ट पर हो, आप किसी भी कंपनी में माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, आप कहीं भी ब्लैक स्टोन हो गया, किसी भी कंपनी में अगर आप काम करके चल रहे हैं तो केवल पचास हजार रुपए ही आज की डेट पे अपनी श्रद्धा के अनुसार, श्रद्धा कमला पूजा जिसके भी अनुसार, पर आप अपनी श्रद्धा के अनुसार क्या करें, पचास हजार रुपए इंडेक्स फंड में जरूर डाल दें। क्यों ऐसा क्यों? जब इंडेक्स स्टार्ट हुआ था, अगर मैं केवल सेंसेक्स की बात करूं 1979 के आसपास, तो इंडेक्स सौ रुपए से स्टार्ट हुआ था और आप आज इंडेक्स देखो इकसठ हजार रुपए, यानी कि किसी ने अगर सौ रुपए लगाया होगा तो इंडेक्स के थ्रू उसका इकसठ हजार रुपए आज खड़ा हो गया। तो मेरे मित्रों इसी के तरीके से सोच के देखो, आज जब सेंसेक्स इकसठ हजार पे खड़ा है तो आने वाले तीस पैंतीस साल बाद इंडेक्स कितना खड़ा होगा? एवरेज लगा लेते हैं यार, छह लाख दस हजार पे आसपास इंडेक्स खड़ा होगा। तो सोच के देखो पचास हजार रुपए कितना आपका आगे बढ़ जाएगा, ठीक। साथ ही साथ अब लोगों को यह डर होता है कि यार चलो Mutual Fund का अगर मैं small cap, mid cap, large cap, कोई ना कोई कैटेगरी है, फ्लक्चुएट फ्लक्चुएट होती रहती है, हो सकता है फंड हाउस में गड़बड़ हो जाए या कुछ हो जाए, ठीक। पर देखिए एक इंडेक्स ऐसा होता है ये कभी खत्म नहीं हो सकता, क्योंकि जो इंडेक्स इंडेक्स होता है, जो कंपनी का, जो भारत देश का इंडेक्स है, सपोज that Bharat देश के अंदर दो इंडेक्स है, एक एनएसई और एक बीएसई, जिसे आप सेंसेक्स और निफ्टी के नाम से जानते हो। यूएस में बात करेंगे तो वहां पर तीन इंडेक्स चलते हैं, नेस्डैक हो गया, डाउ जोन्स हो गया, और एक और होता है जिसका नाम है नेस्डैक, डाउ जोन्स, क्या बोला मैंने, नेस्डैक, डाउ जोन्स और S and P five hundred, जिसे आप जानते हो स्टैंडर्ड एंड पुअर्स 500, ठीक। तो उसी तरीके से क्या होता है कि जो इंडेक्स होता है तुम्हारा, जो सेंसेक्स है, जो तुम्हारा निफ्टी है, ठीक, तो जो सेंसेक्स है ना मेरे बेस्ट, वो कहीं ना कहीं एक डायरेक्टली रिलेटेड होता है भारत की जीडीपी से। भारत की जितनी बड़ी जीडीपी है ना, भारत की जितनी जीडीपी है उतना इंडेक्स है, ठीक। इसीलिए भारत सरकार भी कोशिश करती है कि हमारा इंडेक्स लगातार ऊपर बढ़ता रहे, क्योंकि इसी से फॉरेन इन्वेस्टमेंट भारत के अंदर आता है और ये भारत की, इंडिया की जीडीपी बताता है, इंडिया की ग्रोथ बताता है। यही रीजन है कि भारत जितनी तेजी से ग्रो कर रहा है उसी तरीके से ग्रो हमारा इंडेक्स कर रहा है, जबकि यूएस का पता होगा आपको तेरह हजार के आसपास उनका नेस्डैक चल रहा है, ठीक, और हमारा देखो ऑल टाइम हाई पे फिर से खड़ा है, ठीक। उनका जो हालांकि एप्पल शेयर पे आप नजर रखो, अगर आप यूएस में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो एप्पल शेयर पे नजर रखो, दिवाली के आसपास एक सौ बत्तीस डॉलर के आसपास था और अभी देख लो कितना चल रहा है, 175, वन, इवन 177 का क्लोज रहा, 177 डॉलर तक वो पहुंचते हुए देखने को मिला। और मुझे ऐसा लगता है कि एप्पल का जो शेयर है 200 डॉलर के ऊपर निकल जाएगा, क्योंकि एप्पल की जो कोर कॉम्पिटेंसी है ना, जो एप्पल कंपनी की कोर कॉम्पिटेंसी है, उसका कोई ऑल्टरनेट है ही नहीं भाई मार्केट में। इस वजह से अगर आप एप्पल वगैरह के गैजेट यूज कर रहे हैं तो एटलीस्ट आपके पास एप्पल का शेयर होना चाहिए। मेरे मित्र कोई रिकमेंडेशन फिर भी नहीं है, फिर भी मैं ज्ञान के पर्पज से आपको ये चीजें शेयर करता रहता हूं मेरे मित्रों। इसीलिए मैंने आज जो दूसरा Mutual Fund आपके सामने रखा है उसका नाम है H D F C index S and P B S E Sensex direct plan growth. कहते नहीं कि भाई हर चीज एक तरफ, इंडेक्स फंड एक तरफ, है ना, ऐसी कोई डायलॉग है, मैं बोलना नहीं चाहूंगा।
ठीक, चलिए फिर भी चलिए बात करते हैं कि देखिए सारी चीजें एक तरफ, इंडेक्स फंड एक तरफ। जब इंडेक्स फंड एक तरफ, सारी चीजें एक तरफ, तो अगर आपको स्टॉक मार्केट Mutual Fund में इस वीडियो को देखने के बाद भी किसी के ऊपर ट्रस्ट नहीं है तो केवल आप आँख बंद करके ना इंडेक्स में एसआईपी करते जाओ, इंडेक्स में एसआईपी करते जाओ, चाहे वो इंडेक्स में आप निफ्टी 20 के नाम से करो, चाहे सेंसेक्स 20 के नाम से करो, चाहे आप फिर किसी असेट मैनेजमेंट कंपनी के थ्रू कर दो, बस इंडेक्स पे एसआईपी करते जाओ, माला माल गुरु हो जाओगे। 30-35 साल रुकना पड़ेगा आपको बस, और पेशेंस के साथ रुकना पड़ेगा, ठीक है। HDFC index S&P BSE Sensex direct plan growth की मैं आपके सामने बात कर रहा था। इसके एनएवी की बात करेंगे तो पांच सौ तिरासी रुपए का इसका एनएवी चल रहा है। एनएवी पे मत जाना दोस्तों, मेरे पास के वीडियो चेक कर लो। इसको मैं ना पांच सौ साठ रुपए से मैं इसका वीडियो बना रहा हूं, 560 से, ठीक। उसके पहले मैं इसको ट्रैक कर रहा हूं, खुद मैं ट्रैक कर रहा हूं पर्सनली तीन सौ रुपए से, पर उससे पहले मैं वीडियो नहीं बनाता था। तो मैं चाहूंगा मेरे मित्रों चैनल आप जरूर सब्सक्राइब कर देना, एक काफी मोटिवेशन मिलता है जब आप चैनल सब्सक्राइब करते हो। पांच सौ तिरासी रुपए का इसका एनएवी चल रहा है। रिटर्न की बात करेंगे 12.99% के सीएजीआर के हिसाब से पिछले 11 सालों का मेरे पास इस समय डेटा है। एक्सपेंस रेशियो की बात करेंगे 0.20% का ये आपसे एक्सपेंस रेशियो चार्ज करके चल रहा है। तीसरे नंबर पे जो मैंने Mutual Fund लिया है उसका नाम है quant tax plan direct growth. Tax plan केवल उसी को खरीदना चाहिए जो आज की डेट पे टैक्स पेयर है या सैलरीड एम्प्लॉय है जिसका टीडीएस कट रहा है, उसको टैक्स प्लान लेना चाहिए, क्योंकि इसके थ्रू उसको एटीसी के अंदर डिडक्शन मिलता है। एक चीज और बताते हैं, एटीसीसीडी वन बी एक सेक्शन होता है जिसके थ्रू अगर आप एक पेंशन फंड ले लेते हो, चाहे वो एलआईसी का पेंशन फंड ले लो या किसी भी आईसीआईसीआई उठा आईसीआईसीआई से उठा लो पेंशन फंड, वहां पर अगर आपके पास सेविंग नहीं बच रही तो केवल चार हजार रुपए महीने के हिसाब से साल का कितना हो गया, अड़तालीस हजार रुपए अगर आप फंड में इन्वेस्ट कर देते हो तो एटलीस्ट एडिशनल आप एटीसी में डेढ़ लाख की डिडक्शन मिलती है, उसके विपरीत एडिशनल आप पचास हजार रुपए का डिडक्शन और क्लेम कर सकते हो, बस आपको पेंशन फंड में इन्वेस्ट करना पड़ेगा। ये नॉलेज जनहित में जारी था। Quant tax plan direct growth की जब मैं बात कर रहा हूं तो इसका एनएवी है दो सौ चौंसठ रुपए का। इसके रिटर्न की बात करेंगे 20.15% के सीएजीआर के हिसाब से इस Mutual Fund ने आपको रिटर्न बना के दिया है। ड्यूरेशन पिछले 11 सालों से ये फंड काम कर रहा है। एक्सपेंस रेशियो की बात करेंगे तो केवल आपसे ये 0.57% का एक्सपेंस रेशियो चार्ज कर रहा है। मेरे मित्रों, जो भी जिनका भी आज की डेट पे आईटीआर जो फाइल नहीं करते हैं उन्हें मेरे ख्याल से टैक्स प्लान नहीं लेना चाहिए। इसे आप ईएलएसएस के भी नाम से जानते हो। Last but not the least जो Mutual Fund मैंने आपके सामने रखा हुआ है उसका नाम है axis small cap mutual fund. क्या बोला मैंने? Axis small cap mutual fund. इसके एनएवी की बात करेंगे छिहत्तर रुपए का इसका एनएवी चल रहा है। रिटर्न की बात करेंगे तो 23.92% के सीएजीआर के हिसाब से पिछले 10 सालों में इसने ये कारनामा करके दिखाया है। इसके अगर मैं एक्सपेंस रेशियो की बात करेंगे तो 0.53% का ये आपसे एक्सपेंस रेशियो चार्ज करके चल रहा है। मेरे दोस्तों, चैनल आप सब्सक्राइब कर देना, वीडियो शेयर कर देना। इसी की तरीके से आप अपने अपना प्यार, अपना आशीर्वाद इस चैनल पर बनाए रखिए। कल फिर आपके सामने मिलेंगे सेम टाइम सेम चैनल। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, सीखते रहो, हैप्पी जर्नी। बहुत बहुत धन्यवाद।